ओप्रेशन जिब्राइटर, शिमला समझोता और कारगिल संघर से लेकर हिंदुों के पलायन तक की कवाह बनी कश्मीर की भूमी का दिहास पहले ऐसा नहीं था, बलकि है काफी सम्रद और पौराणिक महत्पर रखता था निलमत पौराण के अनुसार यहां शासन करने वाले पहले शासक गोनन्द थे, जिन्हें कौरवों और पांडवों का समकाली इनवाना जाता है, तथा उनका और युधिस्टिर का रजा विशेख भी एक ही समय पर हुआ था इसी पौराण के अनुसार भगवान कृष्ण ने कश्मीर की भूमी को पारवर्दी का प्रतीक और कश्मीर राजा को शिव का आंशिक अवतार कहा है, पौराणों से हटकर कश्मीर ने भारती इतिहास को सरवाधिक प्रभावित किया, जहां ज्यान की लगवग हर शाखा का विकास हुआ है, जिसने कश्मीरी संस्कृत को समर्द किया, वैदिकाल से यहां शैव, जैन और बौद धर्म पले फूले हैं, कश्मीर का एक गौरवशाली राजनीति की तिहास भी रहा है, कलहड की रास्तरंगनी उसी गौरवशाली तिहास को दर्शाती है, जहां आठ सौ से 1200 के मद्धे कारकोट, उतपल और लोहार वंश ने शाशन किया, इसी भूमी पर कश्मीर के नीरो के नाम से हर्ष ने भी शाशन किया था